नमस्कार, TPV News में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं कुलदीप। Jaipur फलोदी मेगा हाईवे पर सुबह कार और ट्रोले के बीच जबरदस्त भिड़ंत हो गई। हादसे में कार में सवार पांच लोगों को गंभीर चोटें आई है। घटना की सूचना मिलते ही मुंडवाड़ा पुलिस मौके पर पहुंची। सभी घायलों को फुलेरा सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पहुंचाया, जहां चिकित्सकों द्वारा घायलों का प्राथमिक उपचार किया गया। वहीं हादसे में तीन गंभीर घायलों को Jaipur रेफर किया गया है। श्रीगंगानगर के गजसिंहपुर में करणपुर सड़क किनारे पशुओं के शव फेंके जा रहे हैं, जिसमें लोगों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ता है। बता दें कि राधा स्वामी सत्संग के पास रहा मृत मवेशियों का ढेर देखा जा सकता है। वहीं मृत मवेशियों के शवों से महामारी फैलने का खतरा भी बना हुआ है। बावजूद इसके प्रशासन चुप्पी साधे बैठा है। खबर Nava सिटी से है, जहां पर निकटवर्ती शहर कुचामन सिटी में कुमावत भवन की फर्स्ट फ्लोर की तेईस हजार फुट छत एक ही दिन में डलवाई गई। जानकारी के अनुसार तेईस हजार फुट छत डलवाने के लिए आठ मशीनों और सैकड़ों मजदूरों ने मिलकर कार्य किया। छत भराई के समय कुमावत समाज के अनेक गणमान्य नागरिक मौजूद रहे। धरियावद पंचायत समिति में साधारण सभा की बैठक आयोजित हुई और बैठक में विधायक मीणा का माला और साफा पहनाकर स्वागत किया गया। तो वहीं बैठक के दौरान जनप्रतिनिधियों में विकास कार्य करवाने और प्रस्ताव पर कार्य नहीं करने को लेकर रोष दिखा गया। खबर Hanumangarh से है, जहां पर जिला प्रभारी मंत्री और नीति निर्धारण प्रकोष्ठ मंत्री गोविंद राम मेघवाल ने नोहर पहुंचकर यहां के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में 30 लाख की लागत से बने आईसीयू वार्ड का लोकार्पण किया। साथ ही 2 करोड़ की लागत से बनने वाले ट्रोमा सेंटर का भी शिलान्यास किया। इस दौरान प्रभारी मंत्री ने कहा कि नोहर की जनता ने जिस विधायक को चुना है वह अपनी बात मजबूती के साथ रखते हैं। इस मौके पर विधायक ने नोहर के 28 गांवों को सिंचाई से जोड़ने की मांग जिला प्रभारी मंत्री के सामने रखी।
देखिए, आप देख रहे हो कि जो तीनों जो मुख्यमंत्री जी ने बजट पेश किए थे, विकास की दृष्टि से रिकॉर्ड तोड़ बजट थे। यहाँ कॉलेज भी खोले गए हैं, सड़कों के लिए भी भारी बजट दिया गया है। जल मिशन के तहत गांव-गांव के अंदर घर तक नल पहुंचाने के लिए करोड़ों रुपए जो है बजट देने का काम हुआ है।
बाड़मेर स्टेट हाईवे पर चौधरी अनाज मंडी का शुभारंभ किया जाएगा। मंडी के संचालक ने बताया कि 5 फरवरी को कैबिनेट मंत्री हेमाराम चौधरी के मुख्य आतिथ्य में मंडी का शुभारंभ किया जाएगा। बता दें कि गांव के जनप्रतिनिधि और किसान की मौजूदगी में पूजा अर्चना के साथ अनार मंडी का शुभारंभ होगा। साथ ही अनार मंडी के बाद किसानों को अनार के उचित दाम भी मिल सकेंगे। फिलहाल खबरों में इतना ही। देश और प्रदेश की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए TPV News.